उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक परियोजना और उसका हीरा, हम आपको हीरा दिखा रहे हैं, कोहिनूर दिखा रहे हैं इस प्रोजेक्ट का, और मेरे पीछे कोहिनूर मौजूद है। यानी इस पूरे प्रोजेक्ट की जो सबसे बड़ी खासियत है वो खासियत है हिमालय के ऊंचे ऊंचे पहाड़ और उनको भेदती हुई Railway लाइन। 111 किलोमीटर लंबी Railway लाइन है जिसका एक बड़ा हिस्सा यानी 90 किलोमीटर से बड़ा हिस्सा हम कह सकते हैं कि इन पहाड़ों से अंदर से होकर जाता है। यानी सुरंगें हैं, लंबी लंबी सुरंगें, और सबसे लंबी सुरंग की अगर हम बात करें तो 14 किलोमीटर लंबी सुरंग है, जो जब उसमें से ट्रेन गुजरेगी तो देश की सबसे लंबी रेल सुरंग हो जाएगी। यहाँ पर Chenab Railway Bridge हम आपको दिखा रहे हैं। मौसम आज साफ है और यहाँ पर मौसम को बदलते हुए देरी नहीं लगती है, पल पल में मौसम बदल जाता है, लेकिन यह पुल हर एक मौसम में ट्रेन को इधर से उधर ले जाएगा। यहाँ पर अगर हम इसकी रफ्तार की बात करें, किस रफ्तार से ट्रेनें चल सकती हैं, यानी जो अप्रूव्ड स्पीड है अगर हम उसकी बात करते हैं तो 100 kmph का दावा किया जा रहा है। लेकिन ये देखने की बात होगी कि Railway किस रफ्तार से ट्रेनों को चलाएगी, क्योंकि ये प्रोजेक्ट काफ़ी देरी से पूरा हो रहा है। लंबे समय से वायदे किए जा रहे हैं कि इस प्रोजेक्ट को जल्द से जल्द पूरा कर लिया जाएगा। 20 साल की देरी हो चुकी है, लेकिन देर आए दुरुस्त आए। यहाँ पर अगर हम देखें तो पुल तैयार है और इस पर ट्रैक बिछाने का काम भी पूरा हो चुका है। बाकी इलाकों की अगर हम बात करें तो जगह-जगह काम चल रहा है। यहाँ पर जो पहाड़ दिखाई दे रहे हैं, अगर उनकी बात करते हैं तो पीर पंजाल की ये पहाड़ियाँ कही जाती हैं और ये इलाका भूकंप के लिहाज से काफ़ी संवेदनशील है। क्यों संवेदनशील है? क्योंकि रियासी फॉल्ट यहीं पर मौजूद है, यानी रियासी फॉल्ट के ऊपर से होकर ये Railway लाइन गुजरती है। और यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, इस पुल को बनाने के लिए जगह-जगह पर रोड बनाई गई, यानी पहाड़ों को काटा गया, साथ ही साथ चेनाब दरिया के आसपास के इलाकों को सीधी-सीधी कनेक्टिविटी मिली, ये कहा जा सकता है। और अगर इस पुल की लागत की बात करें तो यह पुल 1486 करोड़ रुपए की लागत से बनकर तैयार हुआ है। यह अनोखा पुल है, मेहराबदार पुल है और इसकी जो चिनाब दरिया से ऊंचाई है अगर हम उसकी बात करें तो एफएल टावर से भी ऊंचा ये पुल कहा जा रहा है। और इसकी जो डिजाइन की जीवन अवधि है, या हम कह सकते हैं इसका जो लाइफ स्पैन है, अगर हम उसकी बात करते हैं तो 120 साल तक यह पुल काम करता रहेगा, ये कहा जा सकता है। और जो हवा की रफ्तार है आसपास के इलाकों में वो ज़्यादा रहती है, लिहाजा यहाँ पर जो इसको डिजाइन करने का काम है वो इस तरीके से किया गया कि इसमें दो kmph की रफ्तार से हवाएं चलें तब भी कुछ नहीं होगा। दो kmph मैं आपको बता दूं कि एक जबरदस्त रफ्तार होती है, क्योंकि पैंसठ kmph पर साइक्लोन होता है, यानी पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से अगर तेज हवाएं चलती हैं तो साइक्लोन कहा जाता है। यानी अगर सुपर साइक्लोन भी आ जाए तब इस पुल का बाल बांका नहीं होगा, ऐसा दावा किया जा रहा है। लेकिन ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि इस तरीके की जब तेज हवाएं चलती हैं तो आसपास का इलाका बुरी तरीके से प्रभावित होता है। यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि जमीन के नीचे लगातार हलचल रहती है। हाल ही में अगर हम भूकंप की बात करें तो हिंदुकुश की पहाड़ियों में जो भूकंप आए उनकी वजह से दिल्ली तक हिल गई। तो आप सोचिए जब बड़ा भूकंप आएगा तो क्या होगा। तो इसको भी ध्यान रखा गया है। आईआईटी रुड़की और दूसरे जो प्रीमियर इंस्टीट्यूट हैं उनको इसमें लगाया गया कि इसका डिजाइन इस तरीके से किया जाए कि इसको नुकसान ना पहुंचे। तो इसका डिजाइन भी क्लेम किया जा रहा है कि आठ के मैग्नीट्यूड का जो अर्थक्वेक होगा उसमें इसको नुकसान नहीं पहुंचेगा। साथ ही साथ एक और बड़ा दावा है, क्योंकि ये राज्य कहीं ना कहीं आतंकवाद प्रभावित है, लिहाजा इसकी पूरी सिक्योरिटी और सेफ्टी का जिम्मा भी दिया गया है और इसकी डिजाइन इस तरीके से की गई है, अगर इस पर विस्फोट भी करा दिया जाए तो इसका नुकसान नहीं होगा। नुकसान तो होगा, लेकिन होगा क्या कि ट्रेन को निकाला जा सकता है। साथ ही साथ यहाँ पर जो इसका रंग है वो खास तरीके का दिया गया है, जिसमें दूर से आप इसको पहचान ना सकें। लेकिन तकनीक बदल चुकी है तो उसके लिहाज से तमाम चीज़ें यहाँ पर की गई हैं। एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, यह पुल जब पूरी तरीके से कार्यरत हो जाएगा, यानी इस पर ट्रेनें जब चलने लगेंगी तो अपने आप में अनूठा दृश्य पैदा करेगा। और यहाँ पर कई चीज़ें प्लान की गई हैं और ऐसा माना जा रहा है कि टूरिज्म को भी बढ़ावा मिलेगा, तो तरह-तरह की जो एक्टिविटीज़ हैं उनकी भी यहाँ पर प्लानिंग की जा रही है। कैमरामैन शकील अहमद के साथ सिद्धार्थ, रियासी, NewsStation.